Welcome back to my YouTube channel. आज इस चैनल में आपके साथ जो वीडियो शेयर करने जा रहे हैं, वो साइड वाले चाक पर जो अक्सर शर्ट का फट जाता है, उसको ना फटने का तरीका आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। जैसा कि आपने एक पट्टी देखी है, इसको हमने दो इंच की चौड़ाई और लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग इसको कट कर लें। कट करने के बाद इसको हम जब फोल्ड करेंगे, इसको फोल्ड करने के बाद दोनों साइडों को इस तरह से हम इस बंद करेंगे। सेंटर से आप इसको एक सिलाई के साथ स्टिच करेंगे। सबसे पहले चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि और इन्फॉर्मेशन वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। मज़ीद चैनल का विज़िट करें, उसमें और भी कंप्लीट वीडियो आपको देखने को मिलेंगी। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पट्टी पर हम सिलाई लगा चुके हैं। आपने देखा है कि किस तरह से हमने सेंटर पर इस पर सिलाई जो है वो लगा ली है। लगाने के बाद हम अपनी शर्ट आपको दिखाते हैं। जैसा कि आप ये शर्ट का जो चाक है, चाक आप देख रहे हैं, अक्सर चाक जो है वो इसी जगह से फट जाते हैं, लेकिन आज हम आपको इसका तरीका बहुत ही आसान तरीके से दिखाने लगे हैं। आप इसको सेंटर से खोलें, इस तरह से आपका जो चाक है, ये सिलाई जहाँ पर आपकी एंड होती है, यहाँ से आप इसको स्टिच करेंगे। आइए आपको यहाँ से स्टिच करके दिखाते हैं। यहाँ पर आप एक निशान भी ऐड करेंगे। इस तरह से हमने चाक के साथ निशान ऐड किया है ताकि हमारी जो सिलाई है वो इक्वल तरीके से हम इसको लगा सकें। अब जो हमारी पट्टी रेडी हो चुकी थी उसको हमने शर्ट के ऊपर रख कर एक सिलाई लगाई है। इस तरह से आप इसको kameez को घुमाएंगे। घुमाने के बाद आप इसकी सेंटर में इसको सिलाई करें। सिलाई करके फिर दोबारा से आप इसको शर्ट को घुमाएं और दूसरी सिलाई लगाएं। इस तरह से आप इसकी सिलाई कंप्लीट करके इसको शर्ट को बाहर निकालें। अब इसी तरह से दूसरी साइड जो है उसका जो एक्स्ट्रा पीस है आप देख रहे हैं, इसको हम कट करेंगे। अब पूरी शर्ट का जो पीस है जो ऊपर हमने अटैच किया है वो इक्वल हो चुका है। अब जैसे हमने पहली सिलाई लगाई थी उसी तरह से हम इसकी दूसरी सिलाई को ऐड करेंगे। सेम उसी तरीके से आप इसको घुमाकर अब इसको बाहर निकालें। इसी तरह से आप इसको बाहर निकालेंगे तो आपका ये जो चाक है वो स्टिच होकर आ चुका है। ये शर्ट जो है वो बहुत ही मज़बूती से अटैच हो चुकी है। इसकी, इसका रिव्यू आप देख सकते हैं। इस तरह से आप इसकी सीधी साइड भी देखें। अब ये मज़बूती से आपका चाक जो है दामन रेडी हो चुका है।
उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगी।